दोस्तों आज के इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास Cp Plus का कोई सा भी कैमरा है तो उसको आप अपनी एलईडी टीवी में कैसे आप देख सकते हो, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना और इस वीडियो में एंड तक बने रहना, आपकी सारी डाउट्स इस वीडियो में क्लियर हो जाएगी। सो इसके लिए सबसे पहले आपको देखिए वाईफाई कनेक्शन आपके पास टीवी में होना चाहिए। इसके लिए आपको देखिए एक ब्राउज़र की ज़रूरत पड़ती है बेसिकली कनेक्ट करने के लिए, जो कि ब्राउज़र आप चाहे तो टीवी के प्ले स्टोर पर जाइए और वहाँ पे आपको सर्च करना होगा जियो एस्फेयर ब्राउज़र। ये हर एक टीवी में अवेलेबल होता है और इसके थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हो ईजिली। तो चलिए मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ जियो एस्फेयर। इस तरीके से ब्राउज़र आएगा आपके सामने। इसको अपने टीवी में आपको इंस्टॉल कर लेना है। अब इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, आप थोड़ा यहाँ पर जैसे ही ब्राउज़र आपका इंस्टॉल हो जाता है तो इंस्टॉल करने के बाद इसको आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद देखिए इस तरीके से आपको यू आर एल डालना है। साइड में मैं आपको यहाँ पर यू आर एल दे रहा हूँ, ये यू आर एल आपको इस पर डालना है सर्च बार में। वो पहले का यू आर एल जो है यहाँ पर एक्सपायर हो चुका है, तो इसलिए आप नया यू आर एल जनरेट कर आ चुका है। साइड में आप डालेंगे ये यू आर एल जो मैं आपको दिखा रहा हूँ साइड में, ये आप डायरेक्टली यहाँ पर सेम ऐसा वैसा डालेंगे। इसके बाद आपको सिंपली सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद देखिए एक क्यू आर कोड आएगा। इस क्यू आर कोड को आपके मोबाइल में जो इजी कैम एप्लीकेशन है मोबाइल में ओपन करिएगा, नीचे स्क्रॉल करेंगे आप, यहाँ पर इजी कैम जो एप्लीकेशन है इसको सिंपली ओपन करने के बाद मी के ऑप्शन पर क्लिक करके एक स्कैनर आता है ऊपर, आप देख सकते हो ये स्कैनर, इसके पर क्लिक करके जो टीवी पे क्यू आर कोड आ रहा है उसको स्कैन करके यहाँ पर कंफर्म लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ आपका टीवी से कनेक्ट हो जाएगा। थोड़ा सा आपको वेट करना है, यहाँ पर यहाँ पर लोडिंग हो रहा है। अब देखिए यहाँ पर आपको फोर डिवाइसेस आ रहे हैं, आप इसमें ऐड डिवाइस भी ऐड कर सकते हो। अगर आपका एक डिवाइस ऐड है तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। अब साइड में यहाँ पर ऑल डिवाइस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, नीचे अपना नेम आ रहा है Cp Plus, इस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर ये प्रोसेस करेगा, कनेक्टिंग वीडियो इस तरीके से लिखा हुआ आ रहा है, जो कि आप लाइव देख सकते हो टीवी में। अब यहाँ से आप इसको ओपन करके पूरा जूम कर सकते हो और यहाँ से इसको आप मैनेज भी कर सकते हो, जो कि कैमरा को आपको जिस तरह भी आपको एंगल में वाइड करना है उस तरीके से घुमा सकते हो। ये देख सकते हो टीवी में हमारा कनेक्ट हो चुका है Cp Plus camera. आपके पास कोई सा भी Cp Plus का मॉडल है तो इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो। बहुत ईजी तरीके से मैंने इस वीडियो में आपको बताया है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।